अन्ना हजारे का जो body language है एक dictator का body language है जो dictation करना जानता है तो democracy जैसे चीज़ का इनकी जिंदगी में कोई बहुत जादा जगा नहीं होता है ये चीज़ समझना बहुत जरूरी है अन्ना और यही कारणे कि अन्ना जी जो कहते हो बहुत stiff तरीका से और बहुत करेश शब्दों में कहते हैं रुक के, ठहर के, pause को यूज करके, silence को यूज करके, ऐसे वो यूज करते हैं जैसे कि जो उन्होंने कह दिया हो final है उसके beyond नहीं है, above everything ये जो dictator की feeling है उनकी body में ये कुट के भड़ी हुई है और यही कारण है कि ओ जो सोचते हैं वही कहते हैं चाहे और रुक के है है और री चोना को ये कुट की जो है कि भी उनकी और रुक करते हैं तो इक शक्तादा है